तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम रिवाइज करने वाले हैं हमारा चैप्टर exemption फ्रॉम GST सर। ठीक है जी, जो आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है सर। ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे हमारी स्मार्ट समरी बुक से सर। ठीक है जी, अगर आपको चाहिए इसकी फ्री पीडीएफ कॉपी तो आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर सर। ठीक है, अगर आपको चाहिए इसकी हार्ड कॉपी तो वो आपको मिल जाएगी हमारी वेबसाइट पे Shivam Nagpal classes dot com पे sir, Shivam Nagpal classes dot com पे। ठीक है, इन दोनों का लिंक मिल जाएगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है सर, चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी रिवीजन को। देखिएगा, हाँ जी, टाइप्स ऑफ सप्लाई ये हमने पढ़ा है पहले। इसमें हमने क्या पढ़ा था सर कि जो आपके एग्जाम सप्लाई होती है वो कौन सी होती है सर। इसके तीन पार्ट होते हैं। एक तो आपकी होती है नील रेट सप्लाई सर। ठीक है, इसका मीनिंग क्या है, जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज है आर सब्जेक्ट टू, उसका जो जीएसटी का रेट है सर वो नील है सर, वो इट्स नील है। क्या बात बोल रहे हैं कि जो हमारी टैरिफ रेट है उसमें जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज है उसका रेट ही नील है सर। ठीक है, like your fruits and vegetable. Then इसमें दूसरा क्या आता है, वोनली एग्जाम सप्लाई सर। जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज है वो सब्जेक्ट टू जीएसटी रेट तो है सर, उस पर जीएसटी तो आता है, लेकिन अभी गवर्नमेंट ने उसको टेम्परेरी तौर पर एग्जाम्प्ट किया हुआ है सर। अभी गवर्नमेंट ने उसको टेम्परेरी तौर पर एग्जाम्प्ट किया हुआ है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या होगा, हमारी हेल्थ केयर की सर्विसेज सर। ठीक है सर, देन इसमें हम इंक्लूड करते हैं हमारा non taxable supply sir, like your alcohol liquor for human consumption and five petroleum product DP man sir. ठीक है जी, तो देखिएगा इसके अंदर सर जो आपकी नील रेट है वो आपके सिलेबस में नहीं है, जो आपकी नॉन टैक्सेबल है वो आपके सिलेबस में नहीं है सर। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर के अंदर, जो आपकी वोरली एग्जाम्प्ट है, ऐसी गुड्स एंड सर्विसेज जिसको गवर्नमेंट ने भी टेम्परेरी तौर पर एग्जाम्प्ट किया हुआ है सर। ठीक है जी, तो इसमें गुड्स आएगी आपकी एंड आपकी सर्विस आएगी सर। ठीक है, जो आपकी गुड्स है वो आपके सिलेबस में नहीं है सर, यहाँ पर नोट इन सिलेबस। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर के अंदर कि आपकी कौन कौन सी सर्विस है जो गवर्नमेंट ने भी टेम्परेरी तौर पर एग्जाम करी हुई है सर। ठीक है, आपकी गुड्स कौन कौन सी आती है इसके अंदर, लाइक फिश हो गया, मिल्क हो गया, पोटैटोज हो गए, ग्रेप्स हो गए, national flag and bangles mean चूड़ियाँ सर। तो कुछ एग्जाम्पल है ये गुड्स के जो हमारे जीएसटी से एग्जाम्प्ट है सर, लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है ये। देन देखिएगा जो हमारी सीजीएसटी है वो ग्रांट करेगी exemption sir on recommendation of the GST council by issue of a notification. याद कीजिएगा हमने पढ़ा था हमारे चैप्टर फर्स्ट के अंदर, जो हमारी सीजीएसटी है वो लेके आती है नोटिफिकेशन अगर गवर्नमेंट को किसी आइटम को एग्जाम्प्ट करना होता है, और by special order in exceptional circumstances sir. ठीक है, ये किस केस में होता है? ये होता है फॉर स्पेशल केस के लिए, फॉर स्पेशल केस के लिए। एग्जाम्पल क्या होगा इसका? Goods and services used for the used for defence. ठीक है, वैसे आपकी जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो टैक्सेबल है, लेकिन उसको हम यूज कर रहे हैं फॉर डिफेंस के लिए, तो क्या सर वो हमारी एग्जाम्प्ट है यहाँ पर। तो ये आती है खाली स्पेशल केस के लिए सर। ठीक है, जो आपकी एग्जम्पशन है वो हो सकती है विदाउट कंडीशन, कि गवर्नमेंट कोई कंडीशन नहीं डाल रही सर, या तो वो होगी विदाउट कंडीशन या फिर वो होगी कंडीशनल सर, कंडीशनल कि गवर्नमेंट कंडीशन डालेगी, अगर उसको आप फुलफिल करते हैं तो ही वो आपके एग्जाम्प्ट होगी सर। ठीक है, दूसरा क्या होगा इसके अंदर, या तो आपकी पूरी अमाउंट एग्जाम्प्ट होगी, फुल्ली एग्जाम्प्ट होगी सर, या क्या होगा पार्शियली एग्जाम्प्ट। मीन्स आपको बोलें कि आपकी अगर सप्लाई पांच हजार रुपये तक की करते हैं तो वो एग्जाम्प्ट है सर, लेकिन अगर आप पांच हजार रुपये एक रुपये चार्ज करते हैं, इसके ऊपर एक रुपये फालतू चार्ज करते हैं तो आपका पूरे पे जीएसटी आ जाएगा सर। ठीक है, तो इस तरह की हमारी जो एग्जम्पशन है गवर्नमेंट देती है यहाँ पर। ठीक है, if government add any explanation to a entry in notification या फिर order within one year sir. ठीक है, such explanation shall have retrospective effect since the date of the original notification order sir. ठीक है, गवर्नमेंट एंट्री लेके आई, उस गवर्नमेंट ने किसी आइटम को एग्जाम्प्ट किया तो बाद में गवर्नमेंट ऐड कर दी उस एंट्री के अंदर कोई एक्सप्लेनेशन। ठीक है, तो इसकी एप्लीकेशन कब से होगी? इसकी एप्लीकेशन होगी जिस दिन वो एंट्री डाली गई थी सर। ठीक है, अगर हमारा जो आता है बाद में जो गवर्नमेंट उसमें ऐड कर रही है ये एक साल के अंदर ऐड करती है तो कब से अप्लाई होगा वो? वो अप्लाई होगा आपका बैक डेट से सर। ठीक है, जिस दिन आपकी वो एंट्री डाली गई थी सर वहां पर। एग्जाम्पल लीजिएगा, आपकी एंट्री कब आई? Twenty first of ninth of two thousand eighteen को आई सर। ठीक है, उसमें गवर्नमेंट ने ऐड कर दी बाद में एक्सप्लेनेशन। ठीक है, कब ऐड करी? ट्वेंटी सिक्स ऑफ सेवन्थ को ऐड करी सर टू थाउजेंड नाइनटीन को, मतलब अभी एक साल नहीं हुआ कंप्लीट। ठीक है, तो said explanation will have effect retrospectively sir. तो उस एक्सप्लेनेशन का हमारा इफेक्ट कब से होगा सर? बैक डेट से होगा, जिस दिन आपकी जो एंट्री आई थी, means twenty first of ninth of two thousand eighteen को सर। ठीक है जी, ठीक है सर, हम पढ़ेंगे कैसे चैप्टर को सर? इतना वास्ट चैप्टर है ये, बट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम पढ़ेंगे कैसे इस चैप्टर को सर? देखिएगा यहाँ पर।
How to cover this chapter sir. देखिएगा हमने क्या करा है सर, हमने इस चैप्टर को सेक्टर वाइज डिवाइड कर दिया sir. We have divided the services sector wise sir, like your health care services, agriculture, charitable, education, entertainment, transport, legal, government and other sir. ठीक है जी। देन हमने इसमें आल्सो का क्या कर दिया सर, इसको हमने आल्सो बाइफर्केट कर दिया सर। ठीक है, part A and part B के अंदर। पार्ट ए में क्या आता है, जो आपने लर्न करना है एग्जाम के लिए, और पार्ट बी को खाली आपने रीड करना है, do just plain reading sir. ठीक है, जो पार्ट बी है उसको खाली जस्ट आपने रीड करना है। जो पार्ट ए है उसमें क्या है सर, उसको हमने मेमोराइज करना है और एग्जाम में ऐसे लिख के आना है सर। ठीक है, इसके भी तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट कौन सा है, जिसको हमें लर्न करना है सर, बिल्कुल मेमोराइज करना है, एग्जाम में उसको आपने ऐसी चीज लिख के आना है सर। तो मैंने क्या करा सर इसके लिए, मैंने आपको दिए मेमोरी टेक्निक सर यहाँ पर। डन डन सर। देन आपकी यहाँ पे आती है sir limit based exemption sir. ठीक है, लाइक आप सेल कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपये की तो एग्जाम्प्ट है, अगर पाँच हज़ार एक की कर रहे हैं तो टैक्सेबल है सर। तो ऐसी लिमिट आती है हमारी जीएसटी के अंदर। उसके लिए मैंने क्या करा सर, यहाँ पर जो हमारी लिमिट बेस्ड समरी है सर, जो हमारी लिमिट बेस्ड समरी है मैंने उसको उसमें डाल दिया सर, जिसको आप बार बार रिवाइज करोगे तो आपको लर्न हो जाएगा। तीसरा इसमें क्या आता है, ऐसी हमारी एंट्री, ऐसी हमारी एग्जाम्पशन जो डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड है, ये किया तो ये होगा, ये किया तो ये होगा। तो उसके लिए मैंने क्या करा सर, मैंने आपके यहाँ चार्ट्स डाल दिए हैं और मैंने इसमें एग्जाम्पल डाल दिए हैं सर, ताकि उसको आप अच्छे से समझ पाए सर। ठीक है जी, ठीक है जी। हम स्टार्ट करते हैं इसको हमारा हेल्थ केयर सेक्टर से सर। देखिएगा, चलिए हम इसमें देख रहे हैं हमारा सर हेल्थ केयर सर्विस का मीनिंग क्या होता है, हेल्थ केयर सर्विस का मीनिंग क्या होता है, इसको हम देख लेते हैं फटाफट से। आपका डायग्नोसिस होगा सर, मीन्स आप कोई टेस्ट वगैरह किए जा रहे हैं, आपका ट्रीटमेंट हो रहा है, आपको मेडिसिन दी जा रही है एंड आपकी केयर हो रही है सर। आप जो हॉस्पिटल है उसमें आप एडमिट हो गए हैं सर, आपको खाना मिल रहा है, वहाँ पे आपकी केयर हो रही है सर। ठीक है, means DTC sir, DTC for injury, आपको चोट लग गई है, इलनेस, आप बीमार हो गए हैं, डेफर्मिटी विकलांगता, और अबनॉर्मिटी मीन्स आपकी बॉडी नॉर्मली वर्क नहीं कर रही है सर, आपका हार्ट प्रॉपरली बीट नहीं कर रहा है, आपका लीवर वर्क नहीं कर रहा है, आपकी किडनी वर्क नहीं कर रही है, मीन्स अबनॉर्मेलिटी सर। या फिर pregnancy means DTC for two iPad, DTC for two iPad, I I P A D sir, DTC for two iPad.
In recognise system of medicine in India sir, ठीक है सर। वो कौन कौन से हैं? नानी हंसना योगा सर, नानी हंसना योगा। नानी से क्या आएगा? यूनानी। एच से क्या आएगा? होम्योपैथी। ए से क्या आएगा? एलोपैथी। एस से क्या आएगा? सिद्धा। एन से क्या आएगा? नेचुरोपैथी। एंड ए से क्या आएगा? आयुर्वेदा। और योगा से योगा सर, ठीक है। मींस हमारी कंट्री के अंदर खाली सिर्फ ये ही वैलिड है सर, बाकी वैलिड नहीं है। अगर आपका एक्यूप्रेशर होगा, आपका यहाँ पे रेकी होगा सर, कोई चाइनीज मेडिसिन होगी, तो ये फुली टैक्सेबल होगा सर, तो ये फुली टैक्सेबल होगा, ठीक है। मीन्स को हम नहीं मानेंगे as a health care services sir, उसको हम नहीं मानेंगे as a health care services sir, ठीक है। आपका डीटीसी होगा फॉर टू आई पेड होगा सर, किसमें होगा? In recognise system of medicine in India, means नानी हंसना योगा सर। इसका मीनिंग क्या है सर? जैसे आपकी वो नानी करती है ना, जो बूढ़े लोग होते हैं वो हंसने वाला योगा करते हैं, हा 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 ऐसे वाला, तो नानी का, आपकी नानी है वो हंसने वाला योगा करती है, नानी हंसना yoga. So DTC for two I pad in नानी हंसना yoga, DTC for two I pad in नानी हंसना योगा, ठीक है। ये क्या है सर? ये हमारी डेफिनेशन है हमारी हेल्थ केयर सर्विस की सर, ठीक है। इसको आपने लर्न करना है, एग्जाम में लिख के आना है। क्या लिख के आओगे? DTC for two I pad in नानी हंसना योगा, ठीक है जी। देन इंक्लूड, इसमें हम इंक्लूड कर लेंगे सर। क्या इंक्लूड करेंगे? Transportation of the patient to और from clinical establishment, means ambulance को, ठीक है। साथ में इसमें हम एक्सक्लूड करेंगे सर, आपका कोई होगा हेयर ट्रांसप्लांट या आपका होगा कॉस्मेटिक और प्लास्टिक सर्जरी सर, ठीक है। गंजे के बाल उड़ गए, इसने अपने बाल लगवा लिए, तो इसमें एक्सक्लूड होगा सर, इसको हम हेल्थ केयर नहीं मानेंगे, ये आपका टैक्सेबल होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको बाय बर्थ ही बाल नहीं आते आपके हेड के ऊपर, या फिर आपकी कोई इंजरी होगी, आपका कोई एक्सीडेंट हो गया है तो आप करवा रहे हैं, तो आपको अलाउड है सर, ठीक है। तो इसको मान लेंगे आपका हेल्थ केयर, वैसे आपको अलाउड नहीं है सर, ठीक है। आपको कोई एक्सीडेंट हो गया है, आपकी इंजरी हो गई है, आपका एक्सीडेंट हुआ, आपके फेस पे चोट लगी, तो आपने करवा ली प्लास्टिक सर्जरी, तो आपको अलाउड है सर। वैसे आपके शौक के लिए अलाउड नहीं है सर। जैसे करते हैं हमारी बॉलीवुड के अंदर हमारी जो हीरोइन करती है अपना फेस पे करवा लेती है, वैसे वो अलाउड नहीं है, वो टैक्सेबल होगा, उस पर जीएसटी आ जाएगा। देन देखिएगा सेम बात आपकी बुक में लिखी गई है, इसको आप रीड कर सकते हैं जस्ट एक बार, ठीक है। बिल्कुल सेम बात लिखी गई है आपकी बुक के अंदर। देन सर हमने क्या देखा, हमने देखा कि जो हमारी हेल्थ केयर सर्विसेज है इसकी डेफिनेशन क्या है सर, इसकी डेफिनेशन क्या है, ठीक है। हम देखते हैं कि कब एग्जाम्प्ट होगी सर ये वाली आपकी जो हेल्थ केयर सर्विस है वो प्रोवाइड की जा रही है बाय सर, कौन प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर? वो प्रोवाइड कर रहा है कोई भी एक क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट, मीन जो आपके होते हैं हॉस्पिटल सर, वो प्रोवाइड कर रहे हैं। देन ये फुल एग्जाम्प्ट होगा सर। क्या एग्जाम्प्ट होगा आपका? DTC for two I pad in नानी हंसना योगा। कौन प्रोवाइड कर रहा है? जो आपके हॉस्पिटल है वो प्रोवाइड कर रहे हैं सर, तो आपका ये फुल्ली एग्जाम्प्ट होगा। देन An authorise medical practitioner sir, इसका मीनिंग क्या है सर? कोई रजिस्टर होगा इंडिविजुअल डॉक्टर सर, जैसा आपके घर के पास होते हैं ना छोटे छोटे डॉक्टर बैठे होते हैं जिसके पास डिग्री है सर, उसकी बात करें। एक ऐसा डॉक्टर जिसके पास डिग्री नहीं है वो फुली टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। Then paramedic sir, trained health care professional like nurse या फिर फिजियोथेरेपिस्ट सर, ठीक है, एग्जाम्प्ट होगा फुल्ली आपका फिजियोथेरेपिस्ट एंड आपकी नर्स सर। देन लेकिन service by way of providing the room charges, आप एडमिट हो गए हॉस्पिटल के अंदर तो आप रूम का चार्ज पे कर रहे हैं, अगर वो ज्यादा है more than five thousand per day sir तो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। क्या पांच हजार टैक्सेबल होगा? बिल्कुल नहीं होगा सर। अगर पांच हजार से ज्यादा होगा पर डे का तो ही टैक्सेबल होगा सर। लेकिन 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 जो आपका रूम है वो आईसीयू होगा, वो सीसीयू होगा, वो आईसीयू आईसीसीयू होगा या एनआईसीयू होगा सर, ठीक है। In that case there is no limit for the amount sir, in that case there is no limit for the amount sir. चाहे उसका प्राइस वन लाख रुपए पर डे क्यों ना हो sir, it will not be taxable, इस पे जीएसटी नहीं आएगा सर। डन डन सर, ठीक है। सेम बात आपकी बुक में दे रखी है मैंने यहाँ पर। Okay okay sir. Then some clarification sir. Sir ये कौन लेके आता है? जो हमारा सीबीआईसी है वो लेके आता है सर क्लैरिफिकेशन, जो इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, कोई सीनियर डॉक्टर है, कोई कंसल्टेंट है, कोई टेक्नीशियन है सर, जिसको हायर किया है एक हॉस्पिटल ने सर, ठीक है, उसको पे कर रहा है वो रेम्यूनरेशन सर, ये पे कर रहा है हमारे डॉक्टर को remuneration paid to them by hospital sir, exempt sir. Example लीजिएगा, एक पेशेंट से चार्ज कर रहा है हमारा हॉस्पिटल दस हजार रुपये सर, ठीक है, वो पे कर रहा है डॉक्टर को पचहत्तर सौ रुपये सर, और वो खुद रख रहा है पच्चीस सौ रुपये सर, तुम्हारा अस्पताल है सर, और एंजिलरी सर्विसेज है, then entire amount is exempt sir, ठीक है, तो आपकी सारी अमाउंट एग्जाम्प्ट होगी। जो पच्चीस रुपये यहाँ पे हमारे अस्पताल ने रख लिए सर, ये भी एग्जाम्प्ट होगा, इसको हम बोलते हैं रिटेंशन मनी सर, ठीक है। ये पच्चीस सौ रुपये जो आपके अस्पताल ने रख लिए सर, ये भी आपका एग्जाम्प्ट होगा, इसको हम बोलते हैं रिटेंशन मनी सर, ठीक है जी। देन रेंटिंग होगी सर ऑफ शॉप्स की, या फिर आपका होगा ऑडिटोरियम, कोई डिस्प्ले होगी अटैचमेंट की, तो आपका टैक्सेबल होगा सर, ठीक है जी। देन फूड सर्विस होगी सर आपकी, आप स्टडी मैटर क्वेश्चन भी है। प्रोवाइड कौन कर रहा है? जो आपका हॉस्पिटल है वो प्रोवाइड कर रहा है सर, ठीक है। किसको प्रोवाइड कर रहा है? पेशेंट को, तो एग्जाम्प्ट है। कोई पेशेंट के फैमिली मेंबर है तो क्या होगा? टैक्सेबल होगा सर। या कोई डॉक्टर होगा, डॉक्टर खाना खा रहा है तो टैक्सेबल है, या फैमिली मेंबर है हमारे पेशेंट के तो टैक्सेबल है सर।
फैमिली मेंबर या फिर कोई विजिटर है सर, तो टैक्सेबल होगा, ठीक है। जो हमारा हॉस्पिटल है वो प्रोवाइड नहीं कर रहा है, कोई थर्ड पार्टी प्रोवाइड कर रही है सर, तो अगेन ये फुल्ली टैक्सेबल होगा सर। तो अगेन ये फुल्ली टैक्सेबल होगा, चाहे पेशेंट भी खाना खा रहा है तो भी टैक्सेबल होगा सर ये, ठीक है। देन आपके इसमें आता है sir IVF means in vitro fertilization services sir, ठीक है। जो कई लेडीज होती है इनका बच्चा नहीं हो पाता, ठीक है, तो क्या करते हैं वो सारी प्रोसेस को जो एक, एक लेडीज के अंदर होती है उसको एक्सटर्नली कर कर उसमें फीड कर देते हैं उस लेडीज के अंदर, ठीक है, जिससे वो प्रेग्नेंट हो जाती है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सर, ठीक है। तो आपका ये भी एग्जाम्प्ट है। डन डन सर, ये इंपॉर्टेंट है, अभी रिसेंटली ऐड हुआ है सर ये वाला, एंड आपका ये वाला अभी ऐड हुआ है सर, जो आपका आईसीयू वाला है सर, ठीक है। ये दो बातें हमें ध्यान में रखनी है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। Done done sir. Then sir इसमें देख लेते हैं हम एग्रीकल्चर सेक्टर को सर। जी, एग्रीकल्चर कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स होगा सर। आप खेती कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं सर आप आप कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स कर रहे हैं, या फिर आप क्या कर रहे हैं सर, आप रेयरिंग ऑफ एनिमल्स कर रहे हैं, आप पशुपालन कर रहे हैं सर, ठीक है। Except horse sir, except horse इसलिए कर रहे हैं for food, fibre, fuel, raw material and similar thing के लिए sir. Three F R S sir, three F R S के लिए कर रहे हैं सर, ठीक है। सो हम क्या बोलेंगे कि आप कर रहे हैं agriculture activity sir. Done done sir. Then sir जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है सर वो क्या होगा सर, किसको बोलेंगे हम एग्रीकल्चर प्रोड्यूस सर? एपी। देखिएगा ये टमाटर तोड़ रही है आंटी और ये कर रही है, ये अपनी गाजर निकाल रही है यहाँ से, ठीक है, ये यहाँ का मालिक है। So any produce of the agriculture on which, ये क्या कह रहे हैं आप कुछ भी उगा रहे हैं सर, आप कुछ भी उगा रहे हैं, either no processing done sir, ठीक है, आप उस पर कोई प्रोसेसिंग नहीं कर रहे हैं, या फिर अगर आप उसे प्रोसेसिंग कर रहे हैं तो क्या होगा, अगर आप उसे प्रोसेसिंग कर रहे हैं तो आमतौर पर जो हमारा कल्टीवेटर है, जो हमारा किसान है, वो खुद करता है सर। लाइक आपका जो गेहूं के धान होते हैं तो उसमें गेहूं को निकालने का काम जो हमारा किसान है वो खुद करता है, ठीक है, but doesn't alter the essential characteristics to make it marketable sir, ठीक है। कुछ और ऐसा काम कर रहे हैं जो, लेकिन इसका जो मेन करेक्टर है वो चेंज नहीं होना चाहिए सर। लाइक क्या करते हैं कि जो आप सेब खाते हैं, जो आप एप्पल खाते हैं, उस पर वैक्स लगी होती है सर, जो खाने वाली वैक्स होती है वो भी ये लगाते हैं, तो लगाना अलाउड है सर उसको, ठीक है, तो इसको हम एपी मानेंगे। या फिर वो आपके एप्पल पर लगाते हैं, best quality apple made in this, made in this लगाते हैं, तो वो भी अलाउड है सर आपका, ठीक है जी। क्या बोल रहे हैं कि जिससे उसका जो मेन करेक्टर है सर वो चेंज नहीं होना चाहिए सर, ठीक है, तो उसको हम एपी बोलेंगे।
देन ठीक है सर, जो एग्रीकल्चर उसका मीनिंग क्या है यहाँ पर, जो आपका एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसका मीनिंग क्या है सर यहाँ पर, ठीक है, हमने देख लिया दोनों को यहाँ पर। Then service by the agriculture operation such as cultivation, आप खेती कर रहे हैं, आप हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, खेती करा, आपका अनाज उगा, उसकी आपने कटिंग करी, आपने उसकी हार्वेस्टिंग करी सर, एग्जाम्प्ट है। आप थ्रेशिंग कर रहे हैं, आप कटिंग करने के बाद उसमें से आप गेहूं निकाल रहे हैं सर, एग्जाम्प्ट है। आप प्लांट प्रोटेक्शन कर रहे हैं, आप टेस्टिंग कर रहे हैं, एग्जाम्प्ट है sir. And intermediate production process such as जो वर्क सर, ये भी एग्जाम्प्ट है sir. Then supply of farm labour exempt है। Process carried at the agriculture farm sir, ठीक है। अगेन वही बात बोल रहे हैं कि आप गेहूं को निकाल रहे हैं उसमें से, या फिर आप उस पर स्टिकर लगा रहे हैं, आप वैक्सिंग कर रहे हैं एप्पल की, तो एग्जाम्प्ट है, ठीक है। लेकिन milling of the paddy into the rice not an intermediate production process, hence not exempt sir, ठीक है। जो आपका पैडी होता है उसमें राइस को निकालने का काम किसान कभी भी खुद नहीं करता है सर। जैसे आपका धान होता है जिसमें हम गेहूं को निकालते हैं, तो वो काम किसान खुद करता है सर, ठीक है, तो वो एपी है। लेकिन जो आपका पैडी होता है, पैडी में से जो राइस निकालना काम होता है वो किसान कभी भी खुद नहीं करता है सर, बहुत कम करते हैं ऐसे करेंगे कहीं, लेकिन किसान हमेशा खुद नहीं करते हैं, वो बाहर से करवाते हैं सर, ठीक है। तो इसको कन्वर्ट करना इज नॉट एपी, तो आपका क्या होगा, ये टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। जो मैंने यहाँ पिंक कर रखा है, जो पिंक कलर होता है वो लड़कियों का फेवरेट होता है सर, ठीक है। लेकिन जो पिंक कलर है वो हमारे icai का भी फेवरेट है सर, हमारे icai का भी फेवरेट है, दैट्स वाई इसको मैंने पिंक करा हुआ है सर यहाँ पर, ठीक है जी। इसका हमें लर्न रखना है, जो पैडी है उसको कन्वर्ट करना in rice is not a AP sir, ठीक है, उस पर आपका जीएसटी आएगा यहाँ पर। Then renting of the agro machinery, vacant land exempt है sir. Loading, unloading, packaging, storage and warehousing sir of AP sir exempt है। लेकिन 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 जो आपका राइस है सर इज नॉट एपी, जो आपका राइस है वो एपी नहीं है, लेकिन फिर भी इसका loading, unloading, packaging and storage and warehouse is exempt है सर। ऐसा क्यों किया सर? जो हमारे साउथ के लोग हैं वो राइस खाते हैं सर बहुत ज्यादा, ठीक है, बट राइस हमारा एपी नहीं है, उनको इसका बेनिफिट नहीं मिला सर। जो पैडी से हमारा राइस बना रहे थे, जो आपका पैडी है वो तो एपी है सर, लेकिन पैडी से को राइस में कन्वर्ट करना वो उसका आपका एग्जाम्प्ट नहीं है, वो टैक्सेबल है। फिर जो आपका राइस बन गया वो भी आपका एग्जाम्प्ट नहीं है, वो भी टैक्सेबल है सर, ठीक है। तो वो क्या थे, वो नाराज थे सर, तो उन्होंने गवर्नमेंट को बोला, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, इसका जो लोडिंग है, जो अनलोडिंग है, जो पैकेजिंग है, जो स्टोरेज है, जो वेयरहाउसिंग है, उसको खाली एग्जाम्प्ट कर दिया सर, ठीक है। हमें ध्यान में रखना है इसको। Then agriculture extension services like farmer education हो गया, ट्रेनिंग हो गया, एग्जाम्प्ट है sir. Then service by agriculture produce marketing committee, जो आपकी मंडी वगैरह होती है सर, जो आपकी मंडी वगैरह होती है वहां पे जो एजेंट होता है वो आपसे कमीशन चार्ज करता है, वो एग्जाम्प्ट है सर। अगर वो फॉर एपी होगा तो एग्जाम्प्ट होगा, लेकिन वो एपी के लिए नहीं है तो टैक्सेबल होगा सर। या फिर रेंटिंग ऑफ शॉप होगा तो टैक्सेबल होगा सर।
ठीक है जी। चलिए हम इसमें एग्जांपल देखते हैं कुछ कि ये एपी है या नहीं है सर। आपका टमाटो एपी है, एपी का मतलब क्या है सर यहाँ पर? आपका एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। टमाटो एपी है, क्या केचप एपी है? बिल्कुल नहीं सर, केचप एपी, इससे प्रोसेसिंग हो चुकी है सर। आपका जो गेहूं है, आपका जो वीट है वो एपी है सर, लेकिन जो आपका वीट फ्लोर है सर, आपका जो आटा है वो एपी नहीं है यहाँ पर। आपका जो ग्राम है सर, आपके जो चने हैं वो एपी है, लेकिन उसकी जो दाल बना दी गई है उसको चने की, वो एपी नहीं है सर। ठीक है, ये किसान खुद नहीं करता है। आपका जो शुगर केन है, जो आपका जो गन्ना है वो आपका एपी है, लेकिन जो आपका जैगरी है वो एपी नहीं है सर। आपके जो पोटैटो हैं, जो आपके आलू हैं वो क्या है सर, वो आपके एपी है यहाँ पर, लेकिन जो आपके लेस बन गए आपके यहाँ पर वो हमारे टैक्सेबल होंगे, उस पर हमारा जीएसटी आएगा, वो हमारे एपी नहीं है यहाँ पर। डन डन सर। ठीक है, प्रोसेस प्रोडक्ट सच एज आपकी टी हो गई, प्रोसेस कॉफी हो गई, जैगरी हो गया, स्पाइसेस हो गए आपके, ड्राई फ्रूट हो गया process and process cashew nuts हो गए, fall outside the definition of the AP sir. ये हमारे एपी नहीं है, इस पर आपका जीएसटी आएगा सर। डन डन सर। आगे देखिएगा आप, warehousing of minor fresh producer, ठीक है, लाइक आपका हनी होगा, आपका बैम्बू होगा, एग्जाम्प्ट है sir. Then storage, warehousing of the cereal, pulses, fruits and vegetable exempt है सर। ठीक है, इस पार्ट भी को खाली आपने रीड करना है। ठीक है, कोई परी कंडीशनिंग होगा, परी कूलिंग होगा, राइपनिंग होगा, जैसे आपके केले होते हैं वो हरे होते हैं, ठीक है, उसे पकाते हैं बर्फ लगा करके, आपने देखा होगा, तो आपका एग्जाम्प्ट है। कोई वैक्सीन लगाई जा रही है आपके एप्पल के ऊपर, एग्जाम्प्ट है। कोई पैकिंग की, की जा रही है, कोई लेबल लगा रहे हैं आपके फ्रूट्स पर बेस्ट क्वालिटी या वेजिटेबल पर लगा रहे हैं, तो एग्जाम्प्ट है सर। ठीक है, जो उसकी सर्विस है सर वो एग्जाम्प्ट है, हम सर्विस की बात कर रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, then do not alter the essential characteristics. ठीक है, service provided by the NCCD sir, National Centre for the Cold Chain Development, by way of cold chain knowledge dissemination. ये क्या होते हैं? आपने सुना हो कि आप बहुत से आइटम खाते हैं, आप फ्रूट्स वगैरह खाते हैं जो स्टोर से आते हैं सर। ठीक है, तो ये कर रहे हैं, ये स्प्रेड कर रहे हैं नॉलेज, किसको स्प्रेड कर रहे हैं? जो हमारे किसान लोग हैं उनको सर, ताकि जो किसान लोग हैं वो आपके फ्रूट्स एंड वेजिटेबल को स्टोर कर पाए सर। ठीक है, कैसे मेंटेन करते हैं स्टोर को, कैसे उसमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल खराब नहीं होते हैं, कैसे वहाँ पे एसी वगैरह लगाया जाता है जिससे आपके फ्रूट वगैरह खराब नहीं होते हैं, तो उसकी जो नॉलेज है वो स्प्रेड कर रहे हैं सर हमारे एनसीसीडी सर। ठीक है, तो एग्जाम्प्ट है ये। या फिर आपका होगा artificial insemination of livestock sir. ठीक है, सेम लाइक जैसे हमने ऊपर देखा कि एक आपके एनिमल्स होते हैं, उनके जो प्रोसेस होती है उनको अलग से करके उसमें फीड कर देते हैं, जिससे उनका बच्चे हो पाते हैं, जैसे वो जैसे गाय के बच्चे हो पाएंगे या फिर आपके और जानवरों के बच्चे हो पाएंगे सर। ठीक है, except horses sir. Done done sir.
चलिएगा, हमारा नेक्स्ट आता है सर यहाँ पर charitable and religious activities sir. Charitable and religious activities sir ये कौन सी होगी? देखिएगा, आपने सुना होगा कि चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, आपके घर के पास भी होंगे, बहुत से मंदिर होगी, धर्मशाला होगी, जिनको हम बोलते हैं चैरिटेबल ट्रस्ट, जो रजिस्टर होते हैं हमारे इनकम टैक्स के अंदर सर। चलिए इसको हम देख लेते हैं एक बार। Service by an entity registered under twelve A A and twelve A B sir of your income tax act sir. ठीक है, हम बात कर रहे हैं चैरिटेबल ट्रस्ट की, या फिर आपके होते हैं religious trust sir. Religious trust means धार्मिक ट्रस्ट सर। ठीक है, जो रजिस्टर होते हैं हमारे इनकम टैक्स के twelve A A and twelve A B के अंदर सर। ठीक है, इसको आप पढ़ोगे आपके इनकम टैक्स के अंदर। ठीक है, तो क्या इनकी सारी सर्विस एग्जाम्प्ट है सर? जो हमारे ट्रस्ट है क्या इनकी सारी सर्विस एग्जाम्प्ट है? नहीं सर, सारी सर्विस एग्जाम्प्ट नहीं है। जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, जो जो हमारी चैरिटेबल एक्टिविटीज हैं सर, खाली वो ही एग्जाम्प्ट है। ठीक है, जो हमारी चैरिटेबल एक्टिविटीज हैं सिर्फ सिर्फ वही एग्जाम्प्ट है यहाँ पर। ठीक है, ट्रस्ट कौन कौन सी होती है? देखिएगा, Shiva group of institution sir. ठीक है, एक चैरिटेबल ट्रस्ट सर। ठीक है, जो रजिस्टर हमारे twelve A A and twelve A B के अंदर sir, of our income tax act के अंदर सर। ठीक है, उनको हम ट्रस्ट बोलते हैं। ठीक है, हम क्या देख रहे हैं अब यहाँ पे, by way of charitable activities, जो हमारे ट्रस्ट हैं वो करते हैं चैरिटेबल एक्टिविटीज सर, खाली यही एग्जाम्प्ट है सर। ठीक है, ये बाकी कोई और काम कर रहे हैं वो टैक्सेबल होगा सर, लेकिन जो ये कर रहे हैं यहाँ पर चैरिटेबल एक्टिविटीज, ये एग्जाम्प्ट है। ठीक है, ये कौन सी एक्टिविटीज है इसको हम देख लेते हैं। इसको हम लर्न करेंगे एसीपी एंड एसपी सर। देखिएगा, आपके जो पुलिसमैन होते हैं उसमें होते हैं ना एसीपी एंड एसपी होते हैं, उसको हम लर्न करेंगे यहाँ पर एसीपी एंड एसपी सर। देखिएगा, public health sir, care and counselling of sir, C से हमारा क्या आएगा, केयर एंड काउंसलिंग ऑफ। किसी कर रहे हैं care and counselling? Terminally ill person sir, terminally ill person, एक ऐसा पर्सन जो बहुत बीमार है और डॉक्टर ने हाथ खड़े कर दिए, डॉक्टर कहता है नहीं बचेगा ये। ठीक है, इनकी केयर कर रहे हैं, काउंसलिंग कर रहे हैं, या फिर किसी पर्सन को एचआईवी हो चुका है, एड्स हो चुका है, उसकी केयर कर रहे हैं, या फिर एक ऐसा पर्सन है जो एडिक्टेड है टू नार्कोटिक नार्कोटिक्स, ड्रग्स, अल्कोहल से। ठीक है, ये पर्सन है, ये सिगरेट पी रहा है, ये अल्कोहल पी रहा है, देखिएगा अगेन चलेगा, थोड़ा बैक से चल रहा है, देखिएगा अभी ये पर्सन है।
देखिएगा अल्कोहल पी रहा है, सिगरेट पी रहा है, जिससे बीमार हो जाएगा, फिर ये फिर जाएगा ट्रस्ट के पास, ट्रस्ट इसको देगी, इसको इसको योगा कराएगी, इसको ठीक कराएगी, तो क्या कर रही है वो उसकी केयर कर रही है एंड काउंसलिंग कर रही है सर, ठीक है। वही योगा कर रहा है ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो क्या है सर हमारी, ये हमारी एग्जाम्प्ट है। देन पब्लिक अवेयरनेस, हमारा पी से क्या आएगा, पब्लिक अवेयरनेस यहाँ पर, ठीक है। पब्लिक को अवेयर किया जा रहा है, किस लिए अवेयर किया जा रहा है, फॉर प्रिवेंटिव हेल्थ के लिए सर, ठीक है। लाइक योर मेंटल हेल्थ होगी, आपकी फिजिकल हेल्थ होगी, उसकी अवेयरनेस फैला रहे हैं सर, ये एग्जाम्प्ट है सर। या फैमिली प्लानिंग होगा तो एग्जाम्प्ट है, हम दो हमारे दो सर। या फिर होगा आपका एचआईवी प्रिवेंशन सर, तो एग्जाम्प्ट है आपका यहाँ पे, ठीक है। हमारा सी हो गया, हमारा पी हो गया सर, हमारा ए एस पी बाकी है यहाँ पर भी। हमारा ए से क्या आएगा यहाँ पर, और advancement of religion spirituality and yoga sir, ठीक है। कोई धर्म को प्रमोट कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं वो आध्यात्मिकता को सर, सब मोह माया है छोड़ के चलो सर, ठीक है। या प्रमोट कर रहे हैं वो योगा को सर, योगा से होगा सर, आप योगा कीजिएगा आपका सीए क्लियर होगा सर, ठीक है जी, ठीक है जी। तो क्या है सर, सब कुछ ये एग्जाम्प्ट है हमारा, ओके ओके जी। देन इसमें आप देखिएगा, हाँ जी, हमारा एसीपी हो गया, देन हमारा एस आता है एजुकेशन या फिर स्किल डेवलपमेंट सर, ठीक है। किसको दे रहे हैं एजुकेशन, किसकी स्किल डेवलपमेंट कर रहे हैं सर वो, किसी अबेंडोनेड या फिर ऑर्फेनेड या फिर होमलेस चिल्ड्रन सर, ठीक है। ऐसे बच्चे जिनका कोई भी घर नहीं है, जो अनाथ हैं सर, ठीक है, उनको एजुकेशन दे रहे हैं। या फिर जो हमारे फिजिकली या फिर मेंटली अब्यूज सर, ठीक है। से बच्चा है जिसका दिमाग हिला पड़ा है, इसको गुड्डे को मारे जा रहे हैं, ठीक है, जैसे लग रहा है ना मेंटली अब्यूज है बच्चा ही, तो इसको क्या कर रहे हैं, इसको एजुकेशन दे रहे हैं, इसको स्किल डेवलप कर रहे हैं इसका। या फिर जो हमारे कैदी होंगे, जो हमारे प्रिजनर हैं, इनको एजुकेशन दे रहे हैं, इसको सिखा रहे हैं कि भाई ये गलत काम मत किया कर, इसमें कुछ नहीं रखा तो फिर पूरी ज़िंदगी तू जेल में काट देगा अपनी, ठीक है। या फिर जो पर्सन है जिनकी एज ज़्यादा है सिक्सटी फाइव ईयर से, क्या सिक्सटी फाइव ईयर वाले इसमें आएंगे सर? नहीं आएंगे, इससे ज़्यादा होनी चाहिए सर, ठीक है। साथ में वो पर्सन कहाँ के होने चाहिए, वो होने चाहिए फ्रॉम रूरल एरिया सर, ठीक है, रूरल एरिया, ठीक है। अगर अर्बन से होंगे तो क्या होगा, तो इसमें कवर नहीं होगा सर, ठीक है, तो इसमें कवर नहीं होगा, तो टैक्सेबल हो जाएगा, आपको ऐसे ही पकड़ेगा सर, ठीक है। जो पर्सन है जिनकी एज ज़्यादा है सिक्सटी फाइव ईयर से सर, और पर्सन कहाँ से हैं वो, वो आपके हैं रूरल एरिया से सर, ठीक है। ऐसे पर्सन सर जो गांव से हैं ये बोल सकते हैं, तो क्या होगा, वो एग्जाम्प्ट होगा सर, ठीक है। इनको क्या दे रहे हैं वो, इनको एजुकेशन दे रहे हैं सर, ताकि इस उम्र में कोई कोई काम कर पाए, वो खाली ना बैठे, कोई काम कर पाए, अपना खर्चा पानी निकाल पाए सर, ठीक है, ठीक है।
एसीपी हो गया एंड एसपी हो गया। हम पी से क्या आता है, preservation of environment sir. Done done sir. क्या कर रहे हैं ये, ये कर रहे हैं वाटर शेड बना रहे हैं सर। देखिएगा इसको हम बोलते हैं वाटर शेड, ठीक है। ये ऐसा करते हैं कि सारा पानी इकट्ठा होकर के इस फ्लो में यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है सर, ठीक है। तो पानी इकट्ठा करते हैं ऐसे, इसको हम बोलते हैं वाटर शेड। या फिर वो कर रहे हैं वो फॉरेस्ट पे काम कर रहे हैं, वो वाइल्ड लाइफ का क्या कर रहे हैं, प्रिजर्व कर रहे हैं सर वाइल्ड लाइफ को, ठीक है। ये क्या होगा, ये सब कुछ आपका एग्जाम्प्ट होगा सर, ठीक है। लेकिन इसके अलावा कोई और एक्टिविटी कर रहे हैं वो, any activity other than this sir, then fully taxable, आपका इस पर जीएसटी आएगा सर। लाइक वो ऐड कर रहे हैं कोई भी तो उस पर जीएसटी आएगा सर, ठीक है, तो इस पर जीएसटी आएगा sir. ACP and SP sir, ACP SP, C P A and आपका एस एंड आपका पी सर। इसको हमने पूरा लर्न नहीं करना है सर। इस डेफिनेशन को, जो हमारी डेफिनेशन है वो चैरिटेबल एक्टिविटीज की सर, जो आपकी एग्जाम्प्ट है सर, इसको आपने पूरा लर्न नहीं करना है। अगर ऐसे आपके एग्जाम में पूछता है तो आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए सर, आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए कि ये एग्जाम्प्ट है, ये टैक्सेबल है सर, ठीक है। जो आपकी ये वाली एंट्री है ये मेन है, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं, वो बार बार पूछते भी हैं वो, ठीक है जी, ठीक है। देन सर रेंटिंग की जा रही है प्रीसेंटिक्स ऑफ रिलीजियस प्लेस की सर, ठीक है, लाइक योर मंदिर या आपका गुरुद्वारा सर। जैसे आप किसी मंदिर में गए तो आपने वहीं पे रहना है तो आपको रूम देंगे, या फिर कोई मंदिर का हॉल होता है वहाँ पर अपने पार्टी वगैरह करनी है तो वो अपना हॉल किराए पे दे देते हैं, या आपने शादी वगैरह करनी है मंदिर में तो उनका मंडपम होता है वो आप किराए पे दे देते हैं। या फिर क्या होता है कि आप मंदिर में गए हैं किसी, ठीक है, वहाँ बहुत सारी शॉप्स होती हैं बाहर जहाँ पे आपको प्रसाद मिलता है चढ़ाने के लिए, तो शॉप उनकी होती है तो उन्होंने किराए पे दी होती है सर। तो उनको जो किराया मिल रहा है, रूम से किराया मिल रहा है, हॉल से किराया मिल रहा है, शॉप से किराया मिल रहा है, क्या वो टैक्सेबल होगा या नहीं होगा सर? ठीक है, हम बात इसी कर रहे हैं ऐसी चैरिटेबल एंड रिलीजियस ट्रस्ट जो रजिस्टर हमारे twelve A A B ten twenty C fifth या फिर आपका ten twenty three B B A sir of income tax act. खाली आप इसको लर्न कर लीजिएगा sir, twelve A B and twelve A and A B sir, इतना ही इनफ रहेगा सर। जो आपकी ट्रस्ट है सर, हम उनकी बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ये रूम रेंट पे दे रही है सर, जिसकी प्राइस कितना है सर, ट्रिपल नाइन पर डे है सर, तो एग्जाम्प्ट है। ट्रिपल नाइन पर डे है तो एग्जाम्प्ट है। अगर एक हज़ार रुपये होगा तो टैक्सेबल होगा, पूरी अमाउंट पे जीएसटी आएगा सर, ठीक है। अपना परिमाइश दे रही है, हॉल दे रही है, मंडपम दे रही है शादी के लिए, ओपन एरिया दे रही है रेंट पे, तो कितना होना चाहिए, nine thousand nine hundred double nine होना चाहिए सर, तो एग्जाम्प्ट है। अगर ये दस हज़ार रुपये हुआ तो आपका पूरा टैक्सेबल होगा सर, ये तो आपका पूरा टैक्सेबल होगा। यहाँ पर डे की बात हो रही है सर, यहाँ पे पर डे की बात हो रही है।
लेकिन जो उनकी शॉप्स होती है वहां पर, शॉप या स्पेस पर बिजनेस देते दे रहे हैं यहाँ पर, जिसका रेंट है nine thousand nine hundred double nine per month sir, per month, तो एग्जाम्प्ट है। इससे ज्यादा होगा तो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। यहाँ पे मंथ है और यहाँ पे डे है सर, ठीक है, आपने ध्यान रखना, गलती नहीं करनी है। आपका जो रूम का रेंट होना चाहिए ट्रिपल नाइन एग्जाम्प्ट है, डबल नाइन डबल नाइन ये होगा तो एग्जाम्प्ट है, डबल नाइन डबल नाइन ये होगा तो पर मंथ होगा तो एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। यहाँ मिलता है ना पचास हज़ार चढ़ाने के लिए वहां पर, तो एग्जाम्प्ट है ये वाला। देन देखिएगा क्लैरिफिकेशन सर, फिटनेस कैंप या फिर डांस या म्यूजिक क्लास सर, जो हमारे ट्रस्ट है वो प्रोवाइड कर रहे हैं फिटनेस कैंप, कोई डांस, कोई म्यूजिक क्लास है, ये टैक्सेबल होगा, ठीक है। ये प्रोवाइड कर रहे हैं आपको रेजिडेंशियल कैंप या programme which are exempt sir, ठीक है। कोई कैंप लगाया कोई योगा का, वो एग्जाम्प्ट है, लेकिन ये साथ में आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई फूड प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई ड्रिंक प्रोवाइड कर रहे हैं, वहां पे आपको कोई रूम प्रोवाइड कर रहे हैं जो टैक्सेबल है, तो ये क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा कंपोजिट सप्लाई सर, ठीक है, जिसमें आपकी जो प्रिंसिपल सप्लाई है वो आपकी एग्जाम सप्लाई है सर, ठीक है, जिससे पूरी सप्लाई क्या बन जाएगी, ये एग्जाम बन जाएगी, इस पर जीएसटी नहीं आएगा सर, ठीक है। Then any services provided to trust is not exempt sir. हम क्या बात कर रहे हैं, ये सारी सर्विस कौन प्रोवाइड कर रहा है, जो ट्रस्ट है वो प्रोवाइड कर रही है सर, जो ट्रस्ट है वो प्रोवाइड कर रही है, लेकिन एक पर्सन प्रोवाइड कर रहा है इस ट्रस्ट को सर, क्या वो टैक्सेबल होगा? यस, वो हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल होगा सर, वो क्या एग्जाम्प्ट होगा यहाँ पर, वो टैक्सेबल होगा hundred percent, always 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 sir, ठीक है। देन पार्ट बी, इसमें क्या आता है आपका, देखिएगा conduct of a religious ceremony sir, ठीक है, by any person like pandit ji doing the havan sir, exempt है सर, ठीक है, ओम भट भट स्वाहा एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। कोई पंडित जी होंगे, कोई भाई जी होंगे, अगर आप सिख हैं तो, या आप जिस भी धर्म के हैं, आप हिंदू हैं, सिख हैं, मुस्लिम हैं, ईसाई हैं, जो भी हैं, जो आपकी होती है यहाँ पर रिलीजियस सेरेमनी सर, ठीक है, बाय एनी पर्सन सर, तो इनको आप दे रहे हैं गुरु दक्षिणा, तो वो आपका एग्जाम्प्ट है सर यहाँ पर, ठीक है। Then religious pilgrimage services sir, इसका मतलब है तीर्थ यात्रा सर, तीर्थ यात्रा कौन प्रोवाइड कर रहा है, जो हमारे कमोन मंडल विकास निगम है सर, के एम वी एन है, फॉर कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए सर, एग्जाम्प्ट है। जो हज कमेटी प्रोवाइड कर रही है फॉर हज के लिए, एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। Training and coaching relating to the arts या culture by an individual sir, ठीक है, एग्जाम्प्ट है। कोई स्पोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, कोई एक्टिविटी प्रोवाइड कर रही है हमारी चैरिटेबल ट्रस्ट, तो यहाँ पे एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। आर्ट का मीनिंग क्या है, dance, singing, painting, theatre, literature या फिर स्क्रिप्ट सर, ठीक है। इसको आपने लर्न करना है एसीपी एसपी से सर, ठीक है, इसको लर्न करना है। देन इन सबको आप कैसे लर्न करोगे, three C two R sir, one C आपका ये हो गया।
एक आपका आर ये हो गया, एक आपका आर ये हो गया सर, टू आर हो गए और आपके थ्री सी हो गए sir, three C two R, ठीक है। इसके लिए आपका क्या होगा, एसीपी और एसपी सर, जो पुलिस में होते हैं ACP SP, done done sir. Then इसमें नेक्स्ट आता है यहाँ पे सर एजुकेशनल सेक्टर, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सर, इसको हम देख लेते हैं। जो हमारे होते हैं सर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, इसको हम किसको बोलेंगे सर, ठीक है। जो हमारे होते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, इसका मीनिंग क्या है सर, एक ऐसे इंस्टीट्यूशन जो प्रोवाइड कर रहे हैं सर, जो प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, प्री स्कूल्स या फिर up to the higher education, ठीक है, जो आपके स्कूल है प्लस टू तक के सर, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, जो हमारे ई आई है सर हमारे वो वो हमारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है सर। कोई कॉलेज है, कोई यूनिवर्सिटी है जो प्रोवाइड कर रही है आपको एजुकेशन और qualification recognise by the law sir in India sir, ठीक है। जैसे आप बी कॉम कर रहे हैं तो क्या है सर वो वो कॉलेज क्या है सर, वो कॉलेज आपका एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है सर, ठीक है। आपके स्कूल हो गए, आपके कॉलेज हो गए। Then education as approved vocational और educational course sir, like NCVT हो गया आपका, आपका एससीवीटी हो गया, आपका आईटीआई हो गया सर, ठीक है। आपके स्कूल्स हो गए कहाँ तक के, प्लस टू तक के सर, ठीक है। देन आपके कॉलेज हो गए जहाँ पे बिल्कुल पढ़ाई नहीं होती, जहाँ हम घूमने के लिए जाते हैं, ठीक है। एंड आपके हो गए आईटीआई वाले कोर्स हो गए सर, ये होते हैं ना, आपके कई दोस्तों ने की होगी प्लस टू के बाद, ये करते हैं आईटीआई यहाँ पर, तो बनते हैं ये टेक्नीशियन बनते हैं, टेक्नीशियन के कोर्स होते हैं सर ये, ठीक है। आपका आईटीआई होगा, आपका एससीवीटी होगा सर, आपका एनसीवीटी होगा सर, ठीक है। इसका मीनिंग क्या सर आपका, national council for vocational training training sir, ये आपका state council for vocational training sir. ये कौन से कोर्स होते हैं, ये आपके होते हैं ये टेक्निकल कोर्स सर, ठीक है। जैसे आपका आईटीआई हो गया, यहाँ पे ट्रेनिंग मिलती है, इससे वो जॉब काम कर पाते हैं, ये हमारे गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं सर यहाँ पे एक तरह के, ठीक है, एक गवर्नमेंट के कोर्स होते हैं यहाँ पर। डन। ये हमारे तीनों क्या होंगे, ये आपके होंगे यहाँ पर educational institution sir, done sir. Then जो हमारे सेंट्रल और स्टेट बोर्ड है सर, लाइक आपका सीबीएसई हो गया या आपके स्टेट का बोर्ड है सर, उसको मानेंगे ईआई सर, उसको हम मानेंगे ईआई, ठीक है, लेकिन only for the purpose of the conduct of examination, ठीक है। खाली जो एग्जाम कंडक्ट कर रहे हैं उसके लिए हम उसको मानेंगे ईआई सर, ठीक है। खाली उनका एग्जाम का ही वो हमारा एग्जाम होगा, बाकी सब कुछ टैक्सेबल होगा सर। डन डन सर, ठीक है। सेम आपकी बुक में दिया गया है यहाँ पर। देन।
Service provided by educational institution sir, ठीक है। तो क्या प्रोवाइड कर रहे हैं सर? जो हमारे स्टूडेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं, जो फैकल्टी को प्रोवाइड कर रहे हैं, जो स्टाफ को प्रोवाइड कर रहे हैं सर, ठीक है। क्या प्रोवाइड कर रहे हैं? बच्चे को स्कूल में लेके आते हैं गाड़ी के अंदर, ठीक है, एग्जाम करवा रहे हैं, conduct of entrance exam sir against fees sir, ठीक है। जो हमारे यहाँ पड़े एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, जो हमारे स्कूल्स वगैरह हैं, जो हमारे कोर्स कॉलेज वगैरह हैं, वो प्रोवाइड कर रहे हैं सर्विसेज। किसको प्रोवाइड कर रहे हैं? स्टूडेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टाफ को प्रोवाइड कर रहे हैं, फैकल्टी को प्रोवाइड कर रहे हैं। एग्जाम्पल क्या है? कोई फीस चार्ज कर रहे हैं इनसे, इनसे कोई कैटरिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, इनको कोई ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, तो सब कुछ सब कुछ क्या है यहाँ पर एग्जाम्प्ट है सर यहाँ पर, ठीक है। सब कुछ क्या है यहाँ पर एग्जाम्प्ट है, ठीक है जी। या फिर वो कंडक्ट कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम सर, ठीक है, अगेंस्ट एंट्रेंस फीस सर, तो वो भी एग्जाम्प्ट है। लेकिन note, service to another person is taxable, इनके अलावा किसी और को प्रोवाइड कर रहे हैं तो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? जो स्कूल का ऑडिटोरियम है sir of school is given to others for seminar sir, ठीक है। जो स्कूल का ऑडिटोरियम है उन्होंने रेंट पे दे दिया किसी और पर्सन को, टैक्सेबल होगा सर। या फिर placement services to corporate sir, जो हमारे कॉलेज वगैरह हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्लेसमेंट है वो ऑर्गेनाइज किया सर यहाँ पर, ठीक है। यहाँ कंपनियां आई, कंपनी इंटरव्यू वगैरह ले रही है सर, तो टैक्सेबल होगा आपका यहाँ पर, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर service provided by educational institution sir, ठीक है। जो हमारे ये है पड़े हमारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन ये प्रोवाइड कर रहे हैं, तो क्या है सर ये ये एग्जाम्प्ट है। किसको प्रोवाइड कर रहे हैं? आपके स्कूल के बच्चों को प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टूडेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टाफ को प्रोवाइड कर रहे हैं, फैकल्टी को प्रोवाइड कर रहे हैं सर, ठीक है, तो एग्जाम्प्ट है। Then service provided to sir, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे बाय था सर, बाय एजुकेशन इंस्टीट्यूशन था सर, और यहाँ पे क्या है सर, देखिएगा यहाँ पे क्या है, service provided to education institution है यहाँ पे, ठीक है। ये हम स्कूल को प्रोवाइड कर रहे हैं, यहाँ पे हम हम कॉलेज को प्रोवाइड कर रहे हैं सर, ठीक है। कोई ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है स्टूडेंट को, फैकल्टी को, स्टाफ को, कैटरिंग प्रोवाइड कर रहे हैं including mid day meal, security provide कर रहे हैं, cleaning, housekeeping services only if performed within the education institution. अगर इससे बाहर होगा तो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। जो हमारे पहले तीन पॉइंट है सर, जो हमारे पहले तीन पॉइंट है ये अप्लाई होते हैं only if provided to the pre school या फिर up to the higher secondary school sir. Means जो हमारे स्कूल है पढ़े प्लस टू तक के सर, ठीक है, एक पर्सन प्रोवाइड कर रहा है इन स्कूल को ये सर्विसेज तो एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। इसको प्रोवाइड कर रहा है ऐसे स्कूल जो है आपके प्लस टू तक के सर, ठीक है। अगर प्रोवाइड कर रहा है किसी कॉलेज को, तो टैक्सेबल है सर, ठीक है। देन ऑनलाइन एजुकेशनल जर्नल या पीरियोडिकल सर, ठीक है, ये किस लिए एग्जाम्प्ट है? ओनली फॉर द कॉलेज या university for qualification recognised by the Indian law sir, ठीक है। जो फोर्थ पॉइंट है ये एप्लीकेबल होता है आपके सिर्फ और सिर्फ आपके कॉलेज के ऊपर सर, ठीक है। अगर स्कूल को प्रोवाइड कर रहे हैं तो टैक्सेबल है सर, ठीक है। इनके सब कॉलेज क्या है हमारा एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। जो आपका फोर्थ पॉइंट है वो किसके लिए है? वो हमारे कॉलेज के लिए है। जो आपके पहले तीन पॉइंट है वो किसके लिए है? वो आपके स्कूल्स के लिए है सर, ठीक है। जो आपका लास्ट पॉइंट है एडमिशन टू या फिर कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन, ये आपके सभी के लिए है सर, ये आपके सभी के लिए है to any educational institution sir, ठीक है। ये आपने ध्यान रखना है। जो आपका टू वाला है आपने ध्यान में रखना है सर, ठीक है। जो आपका बाय वाला है वो हमेशा एग्जाम्प्ट ही रहेगा सर। किसको प्रोवाइड कर रहे हैं? बच्चों को प्रोवाइड कर रहे हैं, फैकल्टी प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टाफ को प्रोवाइड कर रहे हैं सर, ठीक है। इसके अलावा कुछ और होगा जैसे किराए पर दे दिया इसका ऑडिटोरियम, या आपकी होगी प्लेसमेंट सर्विसेज, तो टैक्सेबल होगा सर ये वाला। Done done sir. देन ध्यान दीजिएगा, note only services means goods are not exempt. School provide कर रहा है बच्चों को स्टेशनरी, तो क्या होगा? वो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। या फिर स्कूल परचेज कर रहा है किसी से paper for printing the exam का पेपर बनाने के लिए पेपर बाय कर रहा है तो टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। क्या एग्जाम्प्ट है? जो आपकी सर्विस है खाली वो एग्जाम्प्ट है सर, गुड्स एग्जाम्प्ट नहीं है यहाँ पर, ठीक है जी, ठीक है। देन देखिए इसके अंदर आप क्लैरिफिकेशन सर, प्राइवेट कोचिंग और ऑब्टेनिंग ए क्वालिफिकेशन, जैसे आपको मैं प्राइवेट कोचिंग दे रहा हूं यहाँ पर, ठीक है, ये टैक्सेबल होगा। या फिर obtaining a qualification recognise by law of a foreign law sir, तो टैक्सेबल होगा। लेकिन if more than 75% expenses are borne by the government, तो ये एग्जाम्प्ट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अप्रूव्ड वोकेशनल कोर्स होंगे आपके, course run by the ITI, ITC, approved by the National Council for the Vocational Training sir, आपके एनसीवीटी होगा सर, ठीक है। या आपका एससीवीटी होगा, State Council for the Vocational Training for designated trade sir, ठीक है। सिंपल सी बात क्या है सर, अगर आपको एग्जाम में दिखता है कि एससीवीटी दिखता है, आपको एनसीवीटी दिखता है, आपको आईटीआई दिखता है, आईटीसी दिखता है, तो आपका क्या सर, ये एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। देन आईआईएम प्रोवाइडिंग, ये कौन से होते हैं हमारे Indian Institute of Management sir, जहां से आप एमबीए कर सकते हैं सर। वो क्या कर रहे हैं, वो प्रोवाइड कर रहे हैं लॉन्ग ड्यूरेशन प्रोग्राम सर, ठीक है, मोर देन 1 ईयर सर, कोई डिग्री दे रहे हैं, डिप्लोमा दे रहे हैं, एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। लेकिन वो प्रोवाइड कर रहे हैं short duration programme sir, less than 1 year sir, कोई पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट है तो आपका टैक्सेबल होगा यहाँ पर।
आपका यहाँ पे होगा मैरीटाइम ट्रेनिंग कोर्स सर, जो समुद्र में शिप वगैरह चलते हैं उसकी ट्रेनिंग का कोई कोर्स कर रहे हैं तो एग्जाम्प्ट है सर। जो हमारी आंगनवाड़ी है सर, जो हमारी आंगनवाड़ी है considered as pre school, hence mid day meal services to और by the anganwadi is exempt. Okay, या fees charge for the admission eligibility certificate या migration certificate is exempt. Okay, as state या सेंट्रल एजुकेशन बोर्ड, जो आपका सीबीएसई होगा या आपका जो होगा आपका स्टेट का बोर्ड सर, ठीक है, considered as education institute for the purpose of examination only sir, ठीक है, एग्जाम करवा रहे हैं, कोई इनको प्रोवाइड कर रहा है, बच्चों को प्रोवाइड कर रहे हैं तो एग्जाम्प्ट है। इसके अलावा कुछ और भी होगा वो हमेशा टैक्सेबल होगा सर, ठीक है। हमने यहाँ पे देखा ना कि क्या कर रहे हैं सर, यहाँ पर ये जो हमारे स्टेट और सेंट्रल बोर्ड हैं ये हमारे ईआई हैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम को कंडक्ट करने के लिए सर। जो इनकी बाकी सर्विस है इनको कोई प्रोवाइड कर रहा है या फिर ये प्रोवाइड कर रहे हैं तो हमेशा टैक्सेबल होगा वो, ठीक है। और CBSE sir. Then food and catering sir, ठीक है, रन कर रहा है इसको हमारा ईआई सर, तो आपका एग्जाम्प्ट होगा सर, ठीक है। ये कौन से पॉइंट में आएगा, ये आपके इस पॉइंट में आएगा सर। स्कूल प्रोवाइड कर रहा है, बच्चों को प्रोवाइड कर रहा है, स्टाफ को प्रोवाइड कर रहा है, फैकल्टी प्रोवाइड कर रहा है, तो एग्जाम्प्ट है sir. By school is exempt sir, लेकिन प्रोवाइड कर रही है कोई थर्ड पार्टी सर, ठीक है। इन दैट केस क्या होगा, प्री स्कूल होगा या आपका स्कूल होगा up to higher secondary education means plus two तक का सर, तो एग्जाम्प्ट होगा सर। ये कौन से पॉइंट में आएगा सर, ये आएगा आपका यहाँ पे सर, यहाँ होगा टू स्कूल सर। जो थर्ड पार्टी है वो प्रोवाइड स्कूल को कर रही है ना, तो जो हमारा मिड डे मील है, जो हमारा कैटरिंग है, वो खाली एग्जाम्प्ट है हमारे प्लस टू के लिए सर, ठीक है, बाकियों के लिए नहीं है, जो कॉलेज है उनके लिए नहीं है यहाँ पर एग्जाम्प्ट है। जो हमारे कॉलेज होंगे, जो हमारे वोकेशनल कोर्स है, हमारे एस सी वी टी है, जो हमारा आई टी आई है, उनके लिए टैक्सेबल होगा यहाँ पर। कोई अथॉरिटी है, कोई बोर्ड है, कोई बॉडी है जो सेटअप की गई है हमारे सीजी के द्वारा, हमारे एसजी के द्वारा sir, including national testing agency sir, shall be treated as education institution for the limited purpose as providing the services by way of conduct of entrance examination sir, ठीक है, for admission to education institution. Again जैसे हमारे सीबीएसई हैं या फिर आपको होगा एसएससी सर, होते हैं ना गवर्नमेंट के एसएससी के एग्जाम होते हैं, एचएसएससी के एग्जाम होते हैं, सब कुछ आपका एग्जाम रहेगा सर ये वाला, ठीक है। खाली इनका एग्जाम वाला एग्जाम होगा, बाकी एग्जाम नहीं होंगे इनका, खाली इनका एग्जाम वाला है वो पोर्शन एग्जाम है। देन आपका इसमें आता है sir entertainment and museum sector sir, इसको हम देख लेते हैं।
Service by way of right to admission to the entertainment event, कोई सर्कस होगा, कोई थियोरेटिकल, थिएटिकल परफॉर्मेंस होगी, कोई अवार्ड फंक्शन होगा, कोई कंसर्न, कंसर्ट होगा, या फिर कोई हमारा स्पोर्टिंग इवेंट होगा सर, ठीक है, चाहे वो रिकॉग्नाइज है चाहे वो रिकॉग्नाइज नहीं है। कोई प्लानिटेरियम होगा सर, इसका मतलब क्या है, तारामंडल सर, तारामंडल ये बने होते हैं ना तारामंडल, कि आप वहां पे जाओगे तो आपका ऐसा एहसास होगा कि आप स्पेस में पहुंच चुके हैं सर, इसको हम तारामंडल बोलते हैं। तो यहाँ की जो फीस है, यहाँ की जो एंट्री की फीस है, अगर वो पाँच सौ रुपये है तो एग्जाम्प्ट है सर। अगर वो पाँच सौ एक रुपये भी होगी तो पूरे पे जीएसटी आएगा सर। अगर वो पाँच सौ एक रुपये भी होगी तो पूरे पे जीएसटी आएगा, ठीक है। या फिर आपके जू होंगे, आपके मोन्यूमेंट होंगे, museum, national park, wild life sanctuary, tiger reserve, zoo, protected monument हो गए आपके, तो क्या होगा सर, आपका ताजमहल हो गया, आपके जू हो गए, तो क्या होगा, यहाँ की एंट्री फीस कितनी मर्जी हो सर, यहाँ की एंट्री फीस कितनी मर्जी हो, यहाँ पे हमारा जीएसटी नहीं आएगा सर, एनी अमाउंट, ठीक है, ये अपने ध्यान रखना है। Then service by an artist sir, service by an artist as a brand ambassador sir, as a brand ambassador is fully taxable, ठीक है। Service by an artist by way of, आपके स्टडी मैटर क्वेश्चन भी है सर, ये एक आर्टिस्ट है वो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर एज ए ब्रांड एम्बेसडर की सर, ठीक है। वो क्या होगा, वो हमेशा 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 फुल्ली टैक्सेबल होगा सर, ठीक है, वो हमेशा फुल्ली टैक्सेबल होगा, ठीक है। जैसे ये कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ये as a brand ambassador work कर रहा है sir, as a brand ambassador work कर रहा है, तो क्या है सर, ये हमेशा टैक्सेबल होगा यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा कोई और कर रहा है, जैसे हमारे रामदेव जी कर रहे हैं तो टैक्सेबल होगा होगा। हम बात किसी कर रहे हैं यहाँ पर, हम आर्टिस्ट की बात कर रहे हैं सर। हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं, देखिएगा आगे ऐसी बात क्यों कर रहे हैं हम यहाँ पर। लेकिन जो हमारे आर्टिस्ट हैं वो परफॉर्म कर रहे हैं सर, ठीक है, म्यूजिक परफॉर्म कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, थिएटर कर रहे हैं सर। कौन सा कर रहे हैं सर, क्लासिकल कर रहे हैं, फोक कर रहे हैं सर, ठीक है। Exempt if consideration up to the 1.5 lakh sir, ठीक है, तो एग्जाम्प्ट होगा सर। कौन सा डांस कर रहे हैं, जो हमारा क्लासिकल डांस है सर, ठीक है। हमारे इंडिया में आप जिस भी एरिया में रहते हैं उस एरिया का जो भी क्लासिकल डांस है वो कर रहे हैं तो वो एग्जाम्प्ट है सर। कब तक एग्जाम्प्ट है, 1.5 लाख तक एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। अगर इससे एक रुपया भी फालतू होगा तो वो पूरा टैक्सेबल हो जाएगा सर, तो आपका पूरी अमाउंट पे जीएसटी आएगा, ठीक है जी।
अगर आप ऐसे वाला डांस कर रहे हैं तो टैक्सेबल है, अगर आप ऐसे वाला डांस कर रहे हैं जो हमारा बॉलीवुड वाला होता है तो टैक्सेबल है सर, ठीक है। इसमें एक बात और भी है, जैसे कि ये पर्सन है, ये लेडीज है, ये ये वाला डांस भी कर रही है, ये डांस कर रही है हमारा एज ए क्लासिकल वाला डांस कर रही है सर, तो क्या है, ये हमारा एग्जाम्प्ट है 1.5 लाख तक का सर, ठीक है। लेकिन ये as a brand ambassador work कर रही है सर, ठीक है, ये as a brand ambassador work कर रही है, ठीक है। ये अमाउंट चार्ज कर रही है 1 लाख रुपीज 30,000 सर, ठीक है। डांस करने के अमाउंट चार्ज कर रही है वो इतनी अमाउंट चार्ज कर रही है सर। वैसे तो एग्जाम्प्ट है, लेकिन वो साथ में क्या है, वो साथ में ब्रांड एम्बेसडर भी है सर, ठीक है। इन डैट केस क्या होगा, जो आपके एग्जाम्प्ट करते हैं ये भी टैक्सेबल हो जाएंगे सर, आपके ये भी टैक्सेबल हो जाएंगे, आपका सारी अमाउंट पे जीएसटी आएगा सर। तभी यहाँ पे दिया गया है कि जो आपका आर्टिस्ट है वो खाली डांस कर रहा है, कौन सा डांस कर रहा है, आपका क्लासिकल डांस कर रहा है सर, तो एग्जाम्प्ट है, ठीक है। ये वाला डांस कर रहा है तो टैक्सेबल है, कितना एग्जाम्प्ट है सर यहाँ पर, 1.5 लाख का एग्जाम्प्ट है सर, ठीक है। इससे एक रुपया फालतू होगा तो आपका जीएसटी आ जाएगा। As a brand ambassador work कर रहा है तो फुली टैक्सेबल है। लेकिन अगर दोनों काम एक साथ कर रहा है सर, अगर वो दोनों एक साथ काम एक साथ कर रहा है, वो डांस कर रहा है क्लासिकल वाला, जो आपका एग्जाम्प्ट है 1.5 लाख तक का सर, जो आपका एग्जाम्प्ट है 1.5 लाख तक का, ठीक है, वो चार्ज कर रहा है यहाँ पर 1,30,000 रुपीज सर, ठीक है। लेकिन वो साथ में वर्क कर रहा है as a brand ambassador sir, तो आपकी सारी अमाउंट पे जीएसटी आ जाएगा, आपका ये भी एग्जाम नहीं रहेगा सर। तो आपका सारी अमाउंट पे जीएसटी आ जाएगा, आपका ये भी एग्जाम नहीं रहेगा, ये भी आपका एग्जाम नहीं रहेगा, इस पर जीएसटी आ जाएगा सर, ठीक है। ये बात आपने ध्यान रखनी है एग्जाम में सर, ठीक है, ठीक है। सेम बात आपकी बुक में ली गई है, इसको हमने रीड कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। जो हमारी वीडियो है वाली, ये आपकी आएगी दो पार्ट के अंदर, ये आपका पार्ट ए है सर, ठीक है। देन इसका पार्ट बी आपको मिल जाएगा हमारे यूट्यूब पर, आप सर्च कर लेना, इसका एक पार्ट बी भी आएगा, जो बाकी रिमेनिंग पोर्शन है उसमें हम कवर कर लेंगे उसको, ठीक है जी। गुड बाय दोस्तों।